Hello friends, welcome to HomeWorks. आज हम देखने वाले हैं media streamer by Nokia. So इसमें आपको ये सब फीचर्स मिलते हैं, Bluetooth, Zee five, Disney Hotstar, Netflix. आप अपना जो टीवी है जिसको H D M I port है उसको कन्वर्ट कर सकते हो एंड्रॉयड टीवी में। उसके लिए आ, आपको लगेगा एक वाईफाई। आपके घर में वाईफाई है तो आप अपना टीवी कन्वर्ट कर सकते हो एंड्रॉयड टीवी में। इसके अंदर आपको मिलता है adapter, H D M I cable and remote. तो अभी हम इसका unboxing करते हैं। दोस्तों, मैंने ये डिवाइस रुपीज़ टू थाउजेंड में ख़रीदा था फ्लिपकार्ट से अभी रिसेंटली। तो अभी मैंने ये डिवाइस ही क्यों लिया? फर्स्ट थिंग, नोकिया है। नोकिया एक ब्रांड है, मार्केट में बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल है, बट मुझे नोकिया अच्छा लगा। सेकंड थिंग, इसमें ना इनबिल्ट ब्लूटूथ आता है, तो ये फीचर मुझे बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि जब मैं सुबह वर्कआउट करना चाहता हूँ या टीवी पे जुम्बा वर्कआउट लगा के कुछ एक्सरसाइज करना चाहता हूँ, एट that time मेरे घर में लिमिटेशन क्या आती थी कि मैं जब वॉल्यूम बढ़ाता था उससे बाकी के लोगों को डिस्टर्ब होता था। तो इसके लिए मैं सॉल्यूशन बहुत दिन से ढूंढ रहा था और फाइनली मुझे ये एक डिवाइस मिला जिसमें इनबिल्ट ब्लूटूथ होता है और जिसके थ्रू आप अपने Bluetooth headset, Bluetooth speaker connect कर सकते हो, जिसके थ्रू आप सुबह वर्कआउट कर सकते हो ब्लूटूथ हेडफोन्स लगा के, और जिसके वजह से आप यूट्यूब वाला कंटेंट टीवी पे देख सकते हो और वो जो वॉल्यूम रहेगा, जो साउंड रहेगा, वो आप ब्लूटूथ हेडसेट के थ्रू सुन सकते हो। तो अभी आप देख रहे हो इसमें एक एडाप्टर निकला है। तो ये एडाप्टर है five volt one thousand milli ampere का, आप देख पा रहे हो उसका रेटिंग। आप नीचे रिमोट देख पा रहे हो, उसके साथ आपको बैटरीज भी मिलती है। अभी जो मेरे हाथ में जो केबल है वो है पावर केबल जो एडाप्टर को लगेगी और उसका दूसरा एंड लगेगा डिवाइस को। आप देख पा रहे हो ये I R blaster भी इसके साथ मिला है। तो अभी हम दूसरी केबल देखते हैं। तो ये जो केबल है मेरे हाथ में वो है H D M I cable. इसका ये वाला एंड टीवी में जाएगा और ये छोटू वाला एंड डिवाइस को लगेगा। तो अभी हम निकालते हैं एक्चुअल डिवाइस को बाहर। तो दोस्तों, इस डिवाइस के अंदर ना इनबिल्ट एंड्रॉयड ओ एस आती है जिसके थ्रू आप अदर ऐप भी इंस्टॉल कर सकते हो, जैसे डिस्कवरी हो गया या कोई भी एजुकेशनल ऐप भी इंस्टॉल कर सकते हो। तो ये है वो एक्चुअल डिवाइस जो है Android T V box from Nokia. तो ये ऊपर का पोर्ट है H D M I port, तो यहाँ पे एक केबल लगती है। ये जो पोर्ट है वो पावर केबल वाला, तो यहाँ आपकी चार्जर की केबल लगती है।
तो ये जो ऊपर वाला पोर्ट है एच डी एम आई, इसका अदर एंड आपके टीवी में जाता है। और ये पीछे स्टिकर लगाया है नोकिया का android tv box, इसका रेटिंग है फाइव वोल्ट वन एम्पियर। तो दोस्तों ये डिवाइस मैं अभी दो महीने से यूज़ कर रहा हूँ और मुझे बेहद बहुत पसंद आया है। तो इसके साथ एक मैनुअल आता है जिसमें पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया है कैसे आप टीवी को कनेक्ट कर सकते हो। तो ये मैं अगले वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you.